आपने कभी ये सुना है क्या कि रंग अगर ऊपर से डाला जाए तो ठंडा नीचे लगता हो? नहीं ना? लेकिन हम आपको एक नए कॉन्सेप्ट के बारे में बताने जा रहे हैं। जी हाँ, Bhojpuri कलाकार एक नया शोध किए हैं और अपने शोध में बता रहे हैं कि कैसे आप किसी के गाल पर रंग लगाएंगे तो उसको पैर में ठंडा लगेगा। यानी Bhojpuri गायकों के इस नए शोध से एक और नई जानकारी सामने आई है जो आज हम आपको बताएंगे। बाकी हम लोग तो यही जानते हैं कि रंग जहां लगाएंगे आपको ठंडी भी वहीं लगेगी, लेकिन एक गाना सुनिए फिर आप खुद समझ जाएंगे कि Bhojpuri गायक और लेखक रंग कहाँ डालते हैं और उसका असर कहाँ होता है। तो गोलू गोल्ड और शिल्पी राज का एक होली का गाना आया है जिसमें गोलू गोल्ड से शिल्पी राज कहती हैं कि ऐनी नहा के कलर लगा के कदेहनी हमके काला रे। तो आगे गोलू गोल्ड शिल्पी राज से कहते हैं कि ऊपर से रंगवा डालब रे गोरकी नीचे में लागी पाला रे। तो गाना आपने सुन लिया, अब आप समझिए कि Bhojpuri कलाकार कितनी क्रिएटिव है, कैसे कैसे नई नई चीजों का खोज करते रहते हैं और हमको और आपको आकर अपने गाने से बताते भी रहते हैं ताकि हम और आप भी इनसे कुछ नया सीख सकें। मतलब गोलू गोल्ड के नए होली के गाने से तो लगता है कि पूरे एक साल के कड़ी मेहनत के बाद गोलू बाबू ने ये पता लगा ही लिया है कि रंग डालने का असर असल में होता कहाँ है। एक बात तो है कि Bhojpuri गायक अपने गानों के पीछे काफी समय लेते हैं, कड़ी मेहनत करते हैं, अच्छा रिसर्च करते हैं, तब आपके सामने कोई गा-, नया गाना लाते हैं। ऐसे ही हवा में ये कोई गाना नहीं गाते हैं। साल भर की मेहनत के बाद ही तो नीलकमल को ये पता चल पाया था कि होली में साड़ी उठा के वोट मांगने से वोट ज्यादा मिलता है। खैर यही सब बातचीत हम आगे की वीडियो में विस्तार से करेंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं Jhamajham Bhojpuri. आप अगर Bhojpuri होली गानों में कहानी ढूंढने आते हैं तो आप खुद को निराश करके ही जाइएगा, क्योंकि इनके होली गानों में कोई स्टोरी नहीं होती है और Bhojpuri के होली गाने वही चलते भी हैं जो बिना स्टोरी के होते हैं। आपको लगेगा कि होली गानों में Bhojpuri कलाकार पिचकारी, रंग और अबीर अब दिखाएंगे अब दिखाएंगे, लेकिन Bhojpuri कलाकार होली गानों में बैगन, मूली और गाजर दिखाते हैं। अब आप इसी बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि इनके होली गानों का स्टोरी क्या होता होगा और इन गानों को लिखने वाले और गाने वाले गायक की मानसिकता क्या हो सकती है। इनके गानों की वीडियो क्वालिटी चाहे कितनी भी शानदार क्यों ना हो, लेकिन जब आप इनके गानों का बोल सुनिएगा या देखिएगा तो आपको लगेगा कि उन्होंने गायकी के नाम पर गाने की ऐसी तैसी करके रख दी है। आप खुद सोचिए कि होली के गाने में मूली, बैगन और गाजर भला कौन दिखाता है, और मूली, गाजर और बैगन दिखाने वाला आइडिया जिसका होगा भी वो इंसान कितना ठरकी और घृणित मानसिकता का व्यक्ति होगा। खैर अब हम बात करेंगे Bhojpuri इंडस्ट्री के महान वैज्ञानिक के बारे में जिन्होंने Bhojpuri एल्बम इंडस्ट्री में अश्लीलता की खोज की। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं परम पूजनीय आदरणीय डायमंड स्टार गुड्डू रंगीला के बारे में। Bhojpuri इंडस्ट्री का कोई भी कलाकार, चाहे तान्या झा हो या बुलेट राजा, अगर ये लोग खुद को बहुत बड़े फूहड़ गवैया समझते हैं तो उनको ये बात नहीं भूलना चाहिए कि अश्लील गानों पर पुराना कॉपीराइट गुड्डू रंगीला का ही है।
गुड्डू रंगीला Bhojpuri के वो गायक हैं जिनका अश्लीलता के क्षेत्र में कोई जोड़ नहीं है। बाकी Bhojpuri गानों में जिस तरीके से डालने डलवाने का ज़िक्र होता है, वो सब सुनकर और देखकर तो लगता ही नहीं है कि होली का मौसम आया है, बल्कि ये लगता है कि जैसे कुछ डालने और डलवाने का कोई नया मौसम आया है और ये सिर्फ़ Bhojpuri कलाकारों के लिए आया है। Bhojpuri कलाकारों का गाना सुनकर तो लगता ही नहीं है कि बिहार में शराबबंदी भी है और कई बार तो लगता है कि शराब का प्रचार प्रसार करने की ज़िम्मेदारी ही इन Bhojpuri कलाकारों को दे दी गई है। चोली ढोड़ी साया के बाद Bhojpuri का हर दूसरा गाना दारू शराब पर ही होता है, वो भी बिना किसी चेतावनी के, ये जानते हुए भी कि बिहार में शराबबंदी है। और तो और कई बार तो लगता है कि Bhojpuri कलाकार अपने गानों से बिहार सरकार को भी चैलेंज करते रहते हैं। खैर, हम एक और होली का गाना सुनाते हैं जिसमें ऋतिक सिंह कहते हैं कि मनवा बिगड़ल बा होलिया में, डाल दी का रंग बोला चोलिया में, तोहार विचार काथी बाटे ए साली। तो सिंगर अनुपमा यादव कहती हैं कि मन बाटे जहां जहां उहा लगा ली, कुंवार बानी जीजा जी फ़ायदा उठा ली। अब आप जब ऐसे फ़ायदा उठाने का खुला मौका Bhojpuri इंडस्ट्री में पाएँगे तो शायद ही आप मूर्ख होंगे जो ऐसा फ़ायदा नहीं उठाना चाहेंगे। एक तो Bhojpuri की मेल और फीमेल कलाकारों की सबसे बड़ी दिक्कत तो ये है कि इनको रंग प्यार से लगाना और लगवाना आता ही नहीं है, इनको रंग डालना और डलवाना होता है। ऐसे में डलवाने वाला तैयार नहीं भी होता है तो ज़बरदस्ती इनको डाल दिया जाता है। अब ऐसे में इनका कोई भी गाना सुन लीजिए तो वो द्विअर्थी संवाद की ओर ही चला जाता है और इनके गाने का बोल सुन लो तो लगता है कि अर्थ का अनर्थ निकलता है। खेसारी लाल यादव का एक गाना है जिसमें वो गाते हैं कि बनी के बंदर डाल देंगे अंदर। मतलब आप खुद सोचिए कि इनको गाना गाते हुए 25 साल से भी ज्यादा हो गया, लेकिन खेसारी लाल यादव आज तक ये नहीं समझ पाए कि किसी को रंग लगाते हैं या किसी में रंग डालते हैं, और ये खुद को ट्रेंडिंग स्टार और हिट मशीन कहते हैं। बाकी आप ऐसे कलाकारों को क्या कहना चाहते हैं हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएँ। फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं ऐसे ही किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।